कुछ मुप्तक है जो देश के वर्तमान हालात पर मैंने कोशिश की है जो देश के वर्तमान हालात है उस पर मैंने प्रयास किया है कि कुछ मुप्तक हो जाए ये मैं सुनाता हूँ सुनियेगा जैसा माहौल है कि गफलत में नहीं खोश में आओ तो बात हो गफलत में नहीं, खोश में आओ तो बात हो, अपने वतन को फूप करके क्या मिला तुम्हें, मिलत का एक चराग जलाओ तो बात हो अपने वतन को फूप करके क्या मिला तुम्हें, मिलत का एक चराग जलाओ तो बात हो, सुनेगा कि जो लोग भ्रम खेला रहे हैं, NRC आएगा, मुसल्मानों को देश से निकाल दिया जाएगा मैं कहता हूँ, किसी की आवकात नहीं है जो मुसल्मानों को निकाल देश से, या हिंदूों को देश से निकाल दे या ये हिंदू और मुस्लिम दोनों का देस है मैं चार लाइने पढ़ता हूँ कि चैनो अमन की राह में हर काम का दुश्मन रह्मान का दुश्मन है वही राम का दुश्मन मुद्दा गलत बता के लडा रहा है मुद्दा गलत बता के लडाया गया हमें वरना यहां पे कौन है इसलाम का दुश्मन सुनियेगा यह जो शाहिन बात का मसला है मैं समझता हूँ कि सरकार की तरफ से किसी व्यक्ति को जाकर के बात करनी चाहिए और शाहिन बात के लोगों से कहता हूँ कि जित तरह से सांती प्रिय प्रदर्शन कर रहे हैं करें लेकिन सरकार को उन्हें एक मौका भी देना चाहिए ताकि आपस में बीच में बात चित करकर इसमुद्दे को सल्टाया जा सके उन्हें कहा कि किरकरी आख में हो गर तो काजल हो नहीं सकता किरकरी आख में हो गर तो काजल हो नहीं सकता भले चोला बदल ले मन तो उज्वल हो नहीं सकता किरकरी आख में हो गर तो काजल हो नहीं सकता भले चोला बदल ले मन तो उज्वल हो नहीं सकता जब तलक तर्क संगत न्याई संगत बात नहीं सकता एक नई बात बताता हूँ आप लोगों को अभी थोड़ी दिन पहले सरदिल इमाम का बयान आया था कि चिकन नेक्स से हम पकड़के काटके तोड़के आसाम को भारत से अलग कर देंगे आसाम और हिंदुस्तान जिस छोटी सी पतली रेखा आपको दिखाई देती है भारत के मांचित्र में हिंदुस्तान के बगल में आसाम दिखाई देता है और आसाम और हिंदुस्तान को जोड़ता हुआ हिंदुस्तान में कहरा हूँ आसाम हिंदुस्तान के बाहर नहीं है आसाम हिंदुस्तान का हिस्सा है लेकिन आसाम साहिद अरुनाचल से सटा हुआ है वहाँ से जो बीच की जो आपको मांचितर में रेखा दिखाई देती है हम उसे चिकन नेक कहते हैं क्योंकि उसका इधर का भाग मुर्गे के धर की तरह और इधर का भाग मुर्गे के सर की तरह दिखाई देता है तो उसे चिकन नेक कहते हैं एक नेता जो है जो मुसल्मानों का तथा कथित नेता कहता है किसी मुसलिम ने उसको अपना नेता नहीं माना है किसी मुसलिम संगठन में नहीं माना है वो आदमी खुद को मुसलमानों का लीडर और अपना जो भी वतन परस्ती अपना दिखाता हो जिस वतन के साथ उस आदमी ने ये बयान दिया कि हम चिकन नेक से आसाम को तोड़ करके हिंदुस्तान को अलग कर देंगे मैंने चार लाईने लिखने की कोशिश की कि देश को तोड़ने जो भी आए अपनी मू की खाएगा मुर्गा कुकुडू कूब ले तो शेर कहा घबराएगा और चिकन नेक में चिकन खिला के नेक दबाया जाएगा तब सर्जी लिमान देखना बात बात चिलाएगा मैंने चार लाईने और पढ़ने की कोशिश की कि उसकी तरह से जो लोग हिंदुस्तान को तोड़ने का सपना देखते हैं उनके लिए चार लाईने पढ़ता हूं और आप सब की इससे भी जोड़दार तालिया मांगता हूं सुनिएगा कि हैसियत दो टके की और उस पे सोच उन्मा दी वो हमसे छीन के बंगाल या आसाम क्या लेंगे जो कहता है कि हिंदुस्तान से आसाम काटेगा उसे भारत के साइनिक तुकले तुकले काट डालेंगे बहुत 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 शुकरिया मैं बहुत बहुत धन्यबाद देता हूँ अच्छा एक चंद हो गया है जिस तरह से आज कल जहां देखिए जिसे देखिए वो धरने पर बैठ जाता है और कुछ लोग धरने को बढ़ावा देने के लिए आ जाते हैं उन्हें धरने को बढ़ावा देके मज़ा मिलता है इन्हें धरना करके मज़ा मिलता है जो वाइरल वीडियो मेरे पास पहुंचे है उन्हें देख कर मैंने एक चंद लिखने की कोशिश की सुनियेगा कि नया रोजगार चला धरना प्रदर्शनवाला बुढ़े बेरोजगारों को जवानी मिल जाती है ओ थमा के तिरंगा चाहे जो भी नारा लगवालो ख्रांतिकारी होने की निशानी मिल जाती है कि खेल कुद नाच गाना धपली बजाना और समा मनुरंजक सुहानी मिल जाती है और कामधाम कुछ नहीं पाच सो रुपईया रोजगे और मुफ्त में ही वीरियानी मिल जाती है कामधाम कुछ नहीं पाच सो रुपईया और मुफ्त में ही वीरियानी मिल जाती है एक आखरी चंद पड़के अपनी जगर लेता हूँ सुनियेगा पिछले दिनों एक फिल्म आई छपाग बहुत अच्छी फिल्म है एक एसीड अटेक की पीडिता लक्षमी पे ये फिल्म बनाई गई है मैं ये कहता हूँ कि सभी को देखना चाहिए दिपिका पादुपोर ये कभिनेत्री होती है उस पे ये फिल्म फिल्माया गया है उस पे ये सारा गृष्य इस फिल्म के सूट किये गए है बहुत अच्छी फिल्म है मैं उस फिल्म की सराहना करता हूँ मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग उस फिल्म को देखे एक छोटा सा कांड हुआ दीपिका पादुपोर से एक छोटी सी गलती हो गई वो फिल्म का प्रमोशन करने के लिए उन लोगों के साथ जाके खड़ी हो गई जो हिंदुस्तान को तोड़ने के नारे लगाते हैं जो कहते हैं भारत तेरे टुकड़े होंगे इंसा अला इंसा अला ऐसे लोगों के सामने जाकर बीच में खड़ी हो गई जिन्होंने विवेका नंद को हिंदुस्तान का हर युवा अपना आधर्श मानता है ऐसे लोगों के साथ वो जाके खड़ी हो गई जिन्नोंने विवेका नंद की प्रतिमा को तोड़ खंडित कर दिया तो मैंने एक छंद लिखने का प्रयास किया सुनेगा जब ये जेनियों में जाकरके अपने फिल्म छपाक का प्रमोशन कर रही थी उसे दोरान निर्भया कांड हुआ था दिल्ली में एक निर्भया नाम की लड़की का कुछ बिगड़ेल दरिंदों ने उसके साथ दुराचार किया और उसके शरीर को छट बिछट कर दिया उसके निर्भया कांड के आरोपियों को सजा सुनाई गई तब मैंने इन दोनों बातों को जोड़ते हुए एक छंद लिखने का प्रयास किया वो मैं आपको समर्पित करता हूँ और आखरी छंद पढ़कर के अपना स्थान लेता हूँ सुनेगा कि फिल्म का प्रमोशन जरूरी था ये मानता हूँ लक्षमी के साथ ही समर गई होती तुम प्रतिमा विवेका नंद की जिन्होंने तोर गई होती तुम तुकले तुकले गैंके ही साथ जाके खड़ी हुई चुल्लू भर पानी में उतर गई होती तुम प्रतिमा विवेका नंद की जिन्होंने तोर डाली उनके बीच जाने से मुकर गई होती तुम तुकले तुकले गैंके ही साथ जाके खड़ी हुई चुल्लू भर पानी में उतर गई होती तुम और सारे देश में तुम्हारा मान और बढ़ जाता एक बार निर्भया के घर गई होती तुम सारे देश में तुम्हारा मान और बढ़ जाता एक बार निर्भया के घर गई होती तुम बहुत बहुत धर्यवाद